आज की क्लास में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। चलिए आज हम लोग शुरुआत करते हैं सुन्तजू की युद्ध योजना, ठीक है, जिसको हमने कल आप लोगों को उसके पहले वाले चैप्टर में हमने कहा था कि थोड़ा से वीडियो भी लंबा हो रहा है। चलिए, सुन्तजू की जो युद्ध योजना थी, यानी युद्ध योजना का मतलब युद्ध लड़ने की योजना, कार्यवाही करने की योजना, या युद्ध की योजना बनाते समय किन किन बातों का हमको ध्यान रखना चाहिए, उसके बारे में इन्होंने लिखा है। इनकी जो युद्ध योजना थी ये प्रमुख रूप से पांच तत्वों पर आधारित होती थी, जिनके द्वारा इन्होंने यो युद्ध योजना को निर्धारित करते थे, <clears throat> युद्ध की योजना बनाते थे। इसकी जो पहली युद्ध योजना है नैतिक नियम। नैतिक नियम, इसमें यो देशभक्ति की भावना देखते थे अपने सैनिकों के बारे में कि हमारे सैनिक अपने राष्ट्र के प्रति कितने जो है देशभक्त हैं, राष्ट्रभक्त हैं, ऐसा ना हो कि स्वार्थी टाइप के हों, ठीक है। और नैतिक नियम अपने सैनिकों के अंदर लाने के लिए जो है देशभक्ति की भावना को उत्पन्न करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद जैसा राष्ट्र को सर्वोपरि मानने की भावना, अगर राष्ट्रवाद की भावना जिसको हम कहते हैं, अपने से ऊपर राष्ट्र को मानने की भावना, इसका भी इनको ध्यान रखना पड़ता था कि हमारे राष्ट्र के प्रति हमारे सैनिक कितने जो है कर्तव्यनिष्ठ हैं, कितने समर्पित हैं, इसकी ध्यान। राष्ट्रीय चरित्र का विकास करना। राष्ट्रीय चरित्र का मतलब राष्ट्र का एक स्वभाव होता है। ऐसे तथ्य प्रस्तुत करना कि जनता राष्ट्र और राजा के प्रति बलिदान हेतु तैयार रहे। यानी पहला नंबर नैतिक नियम, अगर पहली बात तो राष्ट्र के अंदर, राष्ट्र के सैनिकों के अंदर, नागरिकों के अंदर जो है नैतिक नियम स्वयं ही होते थे, और लेकिन फिर भी युद्ध में इस बात का भी विशेष ध्यान रखा जाता था कि राष्ट्र के अंदर, राष्ट्र के सैनिकों में राष्ट्रभक्ति, देशभक्ति की भावना हो, राष्ट्रवाद की भावना हो, और राष्ट्र जनता जो है और सैनिक दोनों राष्ट्र और राजा के प्रति अपने प्राणों को समर्पित करने के लिए तैयार रहे, ठीक है। दूसरा होता है, दूसरी जो है, जो दूसरा जो तत्व है वो है आकाश। आकाश यह ऋतुओं या मौसम का प्रतीक होता है, इसका भी ध्यान रखा जाता था युद्ध की योजना बनाते समय, क्योंकि युद्ध में दिन रात, गर्मी सर्दी, वर्षा, मौसम आदि का विशेष महत्व होता है। आप देखे होंगे कि बहुत सी सेना भले बहुत शक्तिशाली रही हो इतिहास में, पता लगा पानी बरसने, पानी बरसना ही उनके जो है पराजय का कारण बन गई। जैसे पोरस को आप देख सकते हैं, ये क्या बोलते हैं, झेलम के युद्ध में पानी बरसने के कारण उसके रथ नहीं काम कर पाए। इसलिए जो है युद्ध में इस तत्व आकाश का भी बहुत बड़ा महत्व होता है। और आप जानते हैं कि युद्ध से, युद्ध एक ऐसी क्रिया है जो कि मौसम, जलवायु हर प्रकार से प्रभावित होती है। पता लगा हम जो जिन अपने युद्ध यंत्रों का प्रयोग करने के लिए गए हैं, लड़ने के लेके गए हैं लड़ने के लिए, उनका प्रयोग जो है ठोस भूमि पर हो सकता है। पता लगा पानी बरस गया तो नहीं हो पाएगा, ना तो हमारे रथ चल पाएंगे, ना तो हमारे युद्ध यंत्र चल पाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में अगर हम उन पर पूर्णतया निर्भर हैं तो समझ लीजिए बरसात आपके लिए बहुत ही खतरनाक है। ठीक है, तो तो खास करके मौसम और या मौसम का फमरकी या समरतंत्र जिसे हम लोग युद्ध कला कहते हैं, एक बार बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है और युद्ध में अपनी सुविधा के अनुसार ही मौसम का चुनाव करना चाहिए। ठीक है, अगर आप हर प्रकार से शक्तिशाली हैं तो आप आराम से चाहे जिस मौसम में लड़िए, लेकिन अगर आपकी युद्ध यंत्र हैं, आपकी सेना है और किसी विशेष मौसम में नहीं लड़ सकती तो प्रयास ये किया जाए कि उस मौसम का चुनाव न किया जाए युद्ध के लिए। ठीक है, कुछ भी कुछ भी हो, आकाश को भी इन्होंने दूसरा तत्व माना है और इन्होंने इसीलिए कहा है कि अपनी सुविधा के अनुसार मौसम और भूमि का चुनाव करना चाहिए, मौसम का चुनाव करना चाहिए, यहाँ मौसम से मतलब है। ठीक है, तीसरा जो तत्व है वो है पृथ्वी। पृथ्वी का अर्थ होता है भूमि की बनावट, संरचना। पृथ्वी की बनावट समतल हो सकती है, पहाड़ी हो सकती है, दलदल हो सकते हैं, उबड़ खाबड़, ऊंची नीची, ठीक है, जंगली और विस्तृत क्षेत्र भी हो सकते हैं। ठीक है, और आप जानते ही हैं कि हर प्रकार के युद्ध लड़ने का तरीका, हर प्रकार की भूमि पर युद्ध लड़ने का तरीका अलग हो सकता है। जल, थल, वायु भी हो सकता है, पृथ्वी पर वो भी होता है। भाई जल में लड़ने के लिए अलग युद्ध यंत्र होते हैं, थल पर लड़ने के लिए अलग युद्ध यंत्र होते हैं, थल पर भी वो भी पहाड़ी युद्ध कला के लिए अलग तरीके होते हैं। समतल भूमि का तरीका अलग होता है, ऊंची नीची भूमि का तरीका अलग होता है, जंगली युद्ध का अलग होता है, उबड़ खाबड़, ये सब अलग अलग तरीके होते हैं। ठीक है, अर्थात तो भूमि की बनावट और का समरतंत्र के निर्धारण एवं युद्ध कौशल पर विशेष प्रभाव पड़ता है। और सेनापति को चाहिए कि अपनी शक्ति, क्षमता एवं योग्यता के अनुसार भूगोल का चुनाव करना चाहिए। भूगोल का मतलब होता है भूमि की बनावट का चुनाव करना चाहिए कि हमारी सेना अगर सबसे ज़्यादा ता, बहुत ताकतवर है तो हम समतल भूमि का प्रयोग करें। अगर हमारी सेना कमजोर है और शत्रु हमारा ताकतवर है तो गुरिल्ला युद्ध लड़ने के लिए हमको जो है पहाड़ी और दल, पहाड़ी, दलदले, जंगली और छिपे, क्या बोलते हैं, छिपावदार स्थानों के स्थानों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, तो जैसी भी अपनी शक्ति हो उसी के अनुसार आपको भूमि की बनावट का चुनाव करना है कि हमको पहाड़ी पे लड़ना है कि समतल भूमि पे लड़ना है कि ऊंची नीची भूमि पे लड़ना है कि ककरीली, पथरीली, जंगली भूमि या दलदले क्षेत्र में लड़नी है। ठीक है, चौथा जो तत्व होता है वो होता है सेनापति। सेनापति का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए, जो कि हम इसके पहले भी बता चुके हैं कि युद्ध में सेनापति की विशेष भूमिका होती है। सेनापति को जनता का भाग्य विधाता या जनता का भी और राष्ट्र का भी भाग्य विधाता कहा जाता है।
क्योंकि उसी के ऊपर सुरक्षा का पूरा दायित्व होता है, उसी की बुद्धि पर कह सकते हैं। सेनापति को प्रतिभाशाली, साहसी एवं बुद्धिमान होना चाहिए। सेना में अनुशासन, दल सहयोग, लड़ाकू भावना, देशभक्ति एवं बलिदान की भावनाओं को विकसित करने में सक्षम होना चाहिए सेनापति को। सेनापति को कायर नहीं होना चाहिए, क्रोधी नहीं होना चाहिए, उतावला नहीं, उतावलापन नहीं होना चाहिए, यानी जल्दबाजी में बिना सोचे जो काम करने वाला है जल्द जल्द जल्दी में, वैसा सेनापति के अंदर वो गुण नहीं होना चाहिए। लज्जाशील भी नहीं होना चाहिए और अत्यंत विनम्र भी नहीं होना चाहिए। सेनापति को कायर, क्रोधी, उतावलापन, लज्जाशील एवं अति विनम्र नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगला है विधि तथा अनुशासन। इसके द्वारा सेना पर नियंत्रण, प्रशिक्षण, कमांड की एकता और विचारों का तालमेल, सैन्य व्यय एवं आपूर्ति व्यवस्था आदि स्थापित की जाती है। यानी युद्ध में इसका भी ध्यान दिया जाता है कि हमारी सेना पर हमारे कमांडरों का नियंत्रण भी है और कमांड की एकता, यानी हर प्रकार की सेना एक दूसरे की मदद के लिए तैयार बिल्कुल हमेशा रहे। ठीक है, और सेनापति और बड़े उच्च सेनापति मतलब प्रमुख सेनापति और छोटे छोटे कमांडरों के विचारों में तालमेल होना चाहिए। ठीक है, ऐसा ना हो कि सेनापति जिन चीज़ों को समझाए अपने कमांडरों को उनकी समझ में ना आए, यानी विचार भी मिलना चाहिए कि ऐसा होने से कहीं पर कोई डाउट नहीं होना चाहिए, विचार मिलने चाहिए। सैन्य व्यय एवं आपूर्ति व्यवस्था अर्थात युद्ध जो लड़ना है, युद्ध में व्यय होता है, उसका व्यय झेलने हेतु राष्ट्र को तैयार रहना होगा। यानी राष्ट्र में उतनी ताकत तो होनी ही चाहिए कि युद्ध के खर्च को झेल सके। आपूर्ति व्यवस्था अर्थात तो युद्ध के मैदान तक बराबर जो सैनिकों के पास जो गोला बारूद हथियार अगर खपत हो रही है तो वो बराबर जो सैनिकों तक पहुंचता रहे। ठीक है, तो ये हो गए मित्रों पांच तत्व हो गए जो कि युद्ध की योजनाओं को बनाते समय सेनापति ओ सॉरी ध्यान रखा जाता है, सेनापति हो या मंत्रिपरिषद हो, जो भी हो, जो युद्ध की योजना मानी सेनापति जैसे पहले है, एक बार इसको पार्ट में हम फिर से आपको समझा देते हैं युद्ध योजना में। जो पहला है नैतिक नियम, सेनापति, इसमें नैतिक नियम में देखा जाता है कि हमारी जनता हमारे राष्ट्र के प्रति कितना समर्पित है। ठीक है, पार्ट में आपको बता रहे हैं। आकाश खास करके मौसम का हो, मौसम होता है, अपनी क्षमता के अनुसार जो है मौसम का चुनाव आपको करना है। क्षमता सुविधा जितनी आपकी ताकत है, इसी तरह अपनी शक्ति के अनुसार अपनी क्षमता के अनुसार ही भूमि की बनावट का चुनाव करना यह पृथ्वी तत्व के अंतर्गत आता है। सेनापति, सेनापति को देखना है कि सेनापति कितना बुद्धिमान होता है, उसके अनुसार भी युद्ध योजना को बनाया जाता है। हालांकि सेनापति ही युद्ध योजना बनाते हैं और सेनापति में मुख्य गुण होने चाहिए।
और फिर हमारा राष्ट्र की हमारे सैनिक जो है कितने अनुशासित हैं, कमांडरों के विचारों का आपस में तालमेल होना चाहिए, हमारी आपूर्ति व्यवस्था सुदृढ़ होनी चाहिए। इन सभी तत्वों को ध्यान में रखकर युद्ध की योजना को निर्धारण किया जाता है। ठीक है, आगे देख सकते हैं युद्ध के युद्ध के अनुसार योजना बनाते समय हमें निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। अब आप देख सकते हैं वही चीज है कि जब शत्रु आक्रमण के योग्य हो तो हमें हमला नहीं करना चाहिए। नजदीक होकर शत्रु को आभास कराएं कि हम दूर हैं, जब दूर हो तो शत्रु को नजदीकी का आभास कराएं। शत्रु की संगठित शक्ति को विखंडित कर देना चाहिए। यदि शत्रु की स्थिति मजबूत हो तो युद्ध नहीं करना चाहिए, और जब शत्रु युद्ध के लिए तैयार ना हो तो उसी समय ही आक्रमण करना चाहिए। हालांकि ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये गुरिल्ला युद्ध के प्रमुख गुण हैं। युद्ध लड़ने के तरीके पर सुन्तजू के विचार। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, लंबी अवधि की लड़ाई लड़ने से किसी को कोई लाभ नहीं मिलता। हमारा लक्ष्य विजय प्राप्त करने का होना चाहिए, ना कि लंबे विजय अभियान चलाना। सेनापति जनता का भाग्य विधाता होता है, इसलिए सेनापति राष्ट्र के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण होता है। सेनापति की बुद्धि, क्षमता, अनुभव एवं कार्य कुशलता पर किसी पर ही किसी राष्ट्र की शांति एवं अशांति निर्भर करती है। भाई सेनापति अगर भी बुद्धिमान है, कार्य कुशल है, क्षमता अनुभव वाला है, युद्ध का अनुभव है उसको, तो बराबर विजय मिलती रहेगी, राष्ट्र में शांति बनी रहेगी। अनुभवहीन है, मूर्ख टाइप का है, बेवकूफ़ टाइप का है, तो वो तो राष्ट्र को खतरे में डालेगा ही, खुद भी खतरे में ही पड़ा रहेगा। और बिना समुचित तैयारी के युद्ध प्रारंभ करना मूर्खतापूर्ण होता है। अधिक समय तक युद्ध करते रहना भी बुद्धिमानी नहीं है। सुन्तजू के विचार से युद्धबंदियों के साथ अच्छा व्यवहार करने से अपनी सेना की शक्ति बढ़ सकती, बढ़ जाती है। भाई युद्धबंदियों के साथ अच्छा व्यवहार करेंगे तो उनको लगेगा कि ये लोग स्वभाव से बहुत अच्छे हैं, इनके युद्ध के उद्देश्य से अच्छे हैं, अर्थात हम ही गलत थे, हमारा राजा ही गलत था। ठीक है, तो ऐसे में वे जो है आपके व्यवहार से हो सकता है आपका साथ देने के लिए तैयार हो जाएं। ठीक है, अगला है युक्ति चालन द्वारा आक्रमण करना, या इसे कहते हैं स्ट्रैटेजिक आक्रमण। ठीक है, स्ट्रैटेजिक आक्रमण में हमको क्या पढ़ना है देख सकते हैं। युद्ध कला का अर्थ शत्रु को यानी किस प्रकार हमको आक्रमण करना है, जिसे हम कहते हैं स्ट्रैटेजिक आक्रमण। इसमें युद्ध कला का जो अर्थ होता है शत्रु को नष्ट करना नहीं होता, वरन उसके देश पर अधिकार करना होता है। माने का मतलब जैसे क्लासबिट्स वगैरह मेरे विचारकों ने कहा है कि एकदम बिल्कुल खून खराबा कर दीजिए, ऐसा नहीं है। इनका विचार यही है कि केवल जो है शत्रु के राष्ट्र पर अधिकार हो जाए, बहुत अधिक वहां पर मार काट खून खराबे की जरूरत नहीं है। शत्रु को पूर्णतया नष्ट करने की भी जरूरत नहीं है। नष्ट करने का मतलब वही है कि एक तरफ से सबको सफाया कर दिया जाए। एक अच्छी स्ट्रैटेजी बिना युद्ध किए ही शत्रु के मनोबल एवं युद्ध लड़ने की शक्ति नष्ट कर सकती है। भाई मनोबल गिर गया तो युद्ध लड़ने की शक्ति वैसे भी खत्म हो जाती है। एक बुद्धिमान एवं अनुभवी सेनापति, इसके अंतर्गत क्या क्या होना चाहिए, क्या क्या कर सकता है एक अनुभवी सेनापति, देख सकते हैं। बिना युद्ध के ही शत्रु को पराजित कर देता है, बिना घेरेबंदी के ही शत्रु के नगरों पर अधिकार कर लेता है, बिना लंबी संक्रिया के ही शत्रु के नगरों को उखाड़ फेंक फेंकता है, बिना एक भी सैनिकों की बलि दिए हुए पूर्ण विजय प्राप्त कर सकता है, शत्रु की योजनाओं को विफल कर सकता है अगर एक अच्छा सेनापति है तो। अच्छा सेनापति को जैसे हमने कहा ना, उसके पहले उन्होंने अच्छे सेनापति का गुण भी बता चुके हैं कि सेनापति को अति विनम्र, क्रोधी, लज्जा फील नहीं होना चाहिए, सेनापति को बहादुर होना चाहिए, अनुभवी होना चाहिए, कुशल होना चाहिए, युद्ध कला का उनको अनुभव होना चाहिए। तो सेनापति वास्तव में अगर अनुभवी और कुशल है तो वो इतने कार्य कर सकता है। ठीक है मित्रों, ये भी चैप्टर लंबा होगा, आगे हम लोग पढ़ेंगे अगले क्लास में। ठीक है, चलिए तब तक आप लोग पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दिया कीजिए।